जय सोमनगत कारक्रम में हमारे साथ जुड रहे हम सभी के स्रध्धे लाल कृष्ण अर्वानी जी देश के ग्रह मंत्री स्री अमिश शाह जी श्रीपद नाइक जी अजय भड जी गुजरात के मुख्य मंत्री विजय जी गुजरात के उपमुख्य मंत्री नितिन भाई गुजरात सरकार में परियटन मंत्री जवाहर जी वासन भाई लोग सभा में मेरे साथी राजेश भाई सोमनाद मंदे ट्रस्ट के ट्रस्टी त्री प्रमीन लहरी जी, सभी स्रद्धालू, देवियों और सज्जनों मैं इस पवित्र अवसर पर वीडियो कांफरेंस के जरिये जोड़ रहा हूँ लेकिन मन से मैं स्वयम को भगवान स्री सोमनाद के चरणों में ही अनुभव कर रहा हूँ मेरा सोभाग्य है कि सोमनाद मंदे ट्रस्ट के अध्यक्ष के रूप में मुझे इस पुन्ड स्थान की सेवा का अवसर मिलता रहा है आज एक बार फिर हम सब इस पवित्र तिर्ख्य काया कल्ब के साक्षी बन रहे हैं आज मुझे समूत्र दर्शन पत्थ, सोमनाद प्रदर्शन गैलरी और जिर्डोधार के बाद नए स्वरूप में जुना सोमनाद मंदिर के लोकारपन का सवभाग्य मिला है साथ ही आज पार्वती माता मंदिर का सिलान्याद भी हुआ है इतना पुनित संयोग और साथ में सावन का पवित्र महिना मैं मानता हूँ ये हम सब के लिए भगवान सोमनाद जी के आशिरवाद की ही सिद्धी है मैं इस आउसर पर आप सभी को ट्रस के सभी सदस्यों को और देश विदेश में भगवान सोमनाद जी के करोड़ों भक्तों को बधाई देता हूँ विशेश रुप से आज मैं लोह पुरूश सरदार बल्लब भाई पटेल जी के चरणों मैं भी नमन करता हूँ जिनों ने भारत के प्राचिन गवरों को उदर जिवित करने की इच्छा शक्ती दिखाई है सरदार साहब सोमनाथ मंदिर को स्वतंत्र भारत की स्वतंत्र भावना से जुड़ा हुआ मानते थे यह हमारा सवभाग्य है कि आज आजाजी के 75 साल में आजाजी के अमुरुत महोत्सों में हम सरदार साहब के प्रयासों को आगे बढ़ा रहे हैं सोमनाथ मंदिर को नई भग्विता दे रहे हैं आज मैं लोक माता अहल्य भाई होलकर को भी प्रणाम करता हूं जिनोंने विश्वनाथ से लेकर सोमना तक कितने ही मंदिरों का जिर्णोधार कराया प्राचिन्ता और आधुनित्ताच का जो संगम उनके जीवन में था आदेश उसे अपना आदर्श मान करके आगे बढ़ रहा है साथियों स्टेच्य आफ यूनिटी से लेकर कच्छ के काया कल्प तक परियर्टन से जब आधुनित्ता जुड़ती है तो कैसे परणाम आते हैं गुजरात ने इसे करीब से देखा है यह हर कालखन की मांग रही है कि हर धार्मिक परियर्टन की दिशा में भी नई संभावनाओं को तलासे लोकल अर्थ बवस्ता से तिर्थ आत्राओं का जो रिष्टा रहा है उसे और मजबुत करें जैसे कि सोमनात मंदिर में अभी तक पूरे देश और दुनिया से स्रधालू दर्शन करने आते थे लेकिन अब यहां समुद्र दर्शन पत्स प्रदर्शनी पिल्ग्रिब प्लाजा और शौपिंग कॉंप्लेक्स भी परियर्टकों को आकर्शित करेंगे अब यहां आने वाले स्रधालू जुना सोमनात मंदिर के भी आकर्शक स्वरूप का दर्शन करेंगे नए पार्वति मंदिर का दर्शन करेंगे इससे यहां नए अवसरों और नए रोजगार का भी स्रजन होगा और स्थान की दिव्यता भी बढ़ेगी यही नहीं प्रामनेड जैसे निर्बान से समुद्र के किनारे खड़े हमारे मंदिर की सुरक्षा भी बढ़ेगी आज यहां सोमनात एक्जिबिशन गैलेरी का लोकारपण भी हुआ है इससे हमारे युवाओं को आने वाली पीडी को उस इतिहास से जुड़ने का हमारी आस्ता को उसके प्राचीन स्वरुप में देखने का उससे समझने का एक आउसर भी मिलेगा साथियों सोमनात तो सदियों से सदा सिव की भूमी रही है और हमारे यहां सास्त्रों में कहा गया है शम करोति सह शंकरह अर्थात जो कल्यान को जो सिद्धी को प्रदान करे वो शीव है यह शीव ही है जो विनास मैं भी विकास का बीज अंकुरित करते हैं समहार मैं भी स्रजन को जन्म देते हैं इसलिए शीव अविनाशी है शीव अव्यक्त है और शीव अनादी है और इसलिए तो शीव को अनादी योगी कहा गया है इसलिए शीव में हमारी आस्ता हमें समय की सिमाओं से परे, हमारे अस्त्वित्व का बोध कराती हैं, हमें समय की चुनोतियों से जूजने की शक्ति देती हैं और सोमनात का ये मंदीर हमारे इस आत्मविश्वास का एक प्रेणना स्थल है, साथियों आज दुनिया में कोई भी व्यक्ति इस भव्य सम्रचना को देखता है, तो उसे केवल एक मंदीरी नहीं दिखाई देता हैं, उसे एक ऐसा अस्तित्व दिखाई देता हैं, जो सेंकडों हजारों सालों से प्रेणना देता रहा है, जो मानवता के मुल्यों की गोशना कर रहा है, एक ऐसा स्थल जिसे हजारों साल पहले हमारे रुश्यों ने प्रभास ख्षेत्र यानी प्रकास का ज्यान का ख्षेत्र बताया था, और जो आज भी पूरे विश्व के सामने ये आहवान कर रहा है कि सत्य को असत्य से हराया नहीं जा सकता, आस्था को आतंग से कुछला नहीं जा सकता, इस मंदीर को सेंकडों सालों के इतिहास में कितनी ही बार तोड़ा गया, यहां की मुर्थियों को खंडित किया गया, इसका अस्तित्व मिटाने की हर कोशिश की गई, लेकिन इसे जितने भी बार गिराया गया, वे उतनी ही बार उठखड़ा हुआ, इसलिए भगवान सोमराथ मंदीर आज भारती नहीं, पूरे विश्व के लिए एक विश्वास है और एक आश्वासन भी है, जो तोड़ने वाली शक्तियां है, जो आतं के बल्बुत्ते सामरज्य खड़ा करने वाली सोच है, वो किसी कालखन में कुछ समय के लिए भले हावी हो जाएं, लेकिन उसका स्तित्व कभी स्थाई नहीं होता, वो ज़्यादा दिनों तक मानवता को दवा कर नहीं रख सकती, ये बात जितनी तब सही थी, जब कुछ आतताई सोमनात को गिरा रहे थे, उतनी ही सही आज भी है, जब विश्व ऐसी विचार धाराओं से आशंकित है, साथियों, हम सभी जानते हैं, सोमनात मंदिर की पुनर निर्मार्चे लेकर भव्य विकास की ये यात्रा केवल कुछ सानों या कुछ दशकों का परणाम नहीं है, ये सद्यों की द्रड इच्छा शक्ति और वैचारिक निरंतरता का परणाम है, डॉक्टर राजेंदर प्रशाज जी, सरदार बल्लभाई पटेल और कमा मुन्सी, जैसे महनुभाव ने इस अभियान के लिए आजादी के बाद भी कठीनाईयों का सामना किया, लेकिन आखिर कर 1950 में सोमनाथ मंदिर आधुनिक भारत के दिव्य स्तंब के रुपे स्थापिद हो गया, कठीनाईयों के सवहार्दपुन समाधान की प्रतिवित्यता के साथ आज देश और आगे बढ़ रहा है, आज राम मंदिर के रूप में नए भारत के गवरों का एक प्रकासि स्तंब भी खड़ा हो रहा है, साथ क्यों हमारी सोच होनी चाहिए इतिहास से सिक्कर वर्तमान को सुधारने की एक नया भविष्य बनाने की, इसलिए जब मैं भारत जोड़ों आंदोलन की बात करता हूँ, तो उसका भाव केवल भावगोलिक या वैचारिक जुड़ाव तक सिमित नहीं है, ये भविष्य के भारत के निर्मान के लिए हमें हमारे अतीत से जोड़ने का भी संकल्प है, इसी आत्मई विश्वात पर हमने अतीत के खंधरों पर आधुनिक गवरों का अनिर्मान किया है, अतीत की प्रेणाओं को संजोया है, जब राजे इंदर प्रसाजी सोमनाफ आये थे, तो उन्होंने जो कहा था, वो हमें हमें याद रखना है, उन्होंने कहा था, सदियों पहले भारत सोने और चांदी का भंडार हुआ करता था, दुनिया के सोने का बड़ा हिस्था तब भारत के मंदिरों में ही होता था, मेरी नजर में सोमनाथ का अपुना दिन्वान उस दिन पूरा होगा, जब इसकी नीव पर विशाल मंदिर के साथ ही, सम्रुद्ध और संपन्न भारत का भग्व्य भवन भी तैयार हो चुका होगा, सम्रुद्ध भारत का वो भवन जिसका प्रतीर्क सोमनाथ मंदिर होगा, हमारे प्रथम राश्पती, डॉक्टर राजेंदर प्रसाज्जी का ये सपना, हम सभी के लिए बहुत बड़ी प्रेणा है, साथियों हमारे लिए इतिहास और आस्था का मूल भाव है, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबका प्रयास, हमारे यहां जिन द्वादस जोति लिंगों की स्थापना की यहे हैं, उनकी शुरुवात सवराष्ट्रे सोमनाथम, सवराष्ट्रे सोमनाथम के साथ सोमनाथ मंदिन से ही होती है, पस्चिम में सोमनाथ और नागेश्वर से लेकर, पूरब में बाइदनाथ तक, उत्तर में बाबा केदारनाथ से लेकर, दक्षिन में भारत के अंतिम छोर पर विराजमान, स्री रामेश्वर तक, ये बारा जोतिलिंग पूरे भारत को आपस में पिरोने का काम करते हैं, इसी तरह हमारे चारो धामों की वबस्ता, हमारे शक्ती पीठों की संकल्पना, हमारे अलग-अलग कोनों से अलग-अलग तिर्थों की स्तापना, हमारी आस्था की ये रूप रेखा वास्तों में एक भारत, स्रेष्ट भारत की भावना की ही अभिवक्ती हैं, दुनिया को सदियों से अस्षर्य होता रहा, कि इतनी विविदताओं से भरा भारत, एक कैसे हैं, हम एक जूट कैसे हैं, लेकिन जब आप पूरप में हजारों किलोमिटर चल कर, पूरप से पस्चीम सोमनात के दर्सन करने वाले सद्धालों को देखते हैं, क्या दक्षिर भारत के हजारों हजार भक्तों को काशी की मिट्टी को मस्तक पर लगाते देखते हैं, तो आपको ये एसास हो जाता है, कि भारत की ताकत क्या है, हम एक दूसरे की भाशा नहीं समझ रहें, वेश-बुजा भी अलग, खान-पान की आदते भी अलग, लेकिन हमें एसास होता है, हम एक हैं, हमारी इस आध्धात्मिक ताने, सदियों से भारत को एक ताके सुत्र में पिरोने में, आपसी समवार स्थापित करने में, एहम भुमी का निभाई है, और हम सभी का दाईत्व हैं, इसे निरंतर मजबूत करते रहना, साथ क्यों, आज पूरी दुनिया, भारत के योग, दर्शन, अध्यात्म, और संस्कृती की और आकर्शिद हो रहे हैं, हमारी नई पीडी में भी, अब अपनी जड़ों से जुड़ने की नई जागरुकता आई हैं, हमारे टूरिजम और आध्यात्मिक टूरिजम के खेत्र में, आज राष्ट्रिय और अंतराष्ट्रिय संभावनाएं हैं, इन संभावनाओं को आकार देने के लिए, देश आज आधूनिक इंफ्रस्ट्रक्चर बना रहा है, प्राचिन गवरोव को पुनर जिवित कर रहा है, रामाएंड सरकीट का उधारन हमारे सामने हैं, आज देश दुनिया के कितने ही रामभक्तों को, रामाएंड सरकीट के जरिये, भगवान राम के जीवन से जुड़े, नए नए सानों की जानकारी मिल रही है, भगवान राम कैसे पूरे भारत के राम है, इन सानों पर जाकर हमें, आज ये अनुभव करने का मोका मिल रहा है, इसी तरह बुद्ध सरकीट पूरे विश्व के बवद अनिवाईयों को, भारत में आने की, परियटन करने की सुविधा दे रहा है, आज इस दिशा में काम को तेजी से आगे बढ़ाया जा रहा है, ऐसे ही हमारा परियटन मंत्रालय स्वदेश दर्शन स्कीम के तहट, पंद्रा अलग-अलग थीम पर टूरिश्व सरकीट को विख्षित कर रहा है, इन सरकीट से देश के कई उपेक्षित इलाकों में भी परियटन और विकास के आउसर पैदा होगे हैं, साथ क्यों, हमारे पुर्वजों की दुर्द्रश्टी इतनी थी कि उन्होंने दूर सुदूर छेत्रों को भी हमारी आस्ता से जोडने का काम किया, उनके अपने पन का बोध कराया, लेकिन दुर्भाग्य से जह हम सक्षम हुए, जब हमारे पास आधुरिक तक्नीक और समसादन आए, तो हमने इन इलाकों को दुर्गम समझ कर उसे छोड़ दिया, हमारे परवतिय इलाके इसका बहुत बड़ा उदान है, लेकिन आज देश इन पवित्र वैश्णो देवी मंदिर के आस्पांच विकास हो, या पुर्वोत्तर तक पहुंच रहा हाई-टेक इंफरस्रक्टर हो, आज देश में अपनों से दुरियां सिमट रही है, इसी तरह 2014 में देश ने इसी तरह तीर्थ स्थानों के विकास के लिए प्रसाद स्किम की भी गोशना की थी, इस योजना के तहट देश में करीब करीब 40 बड़े तिर्थ स्थानों को विक्सित किया जा रहा है, जिन में 15 प्रोजेक्ट का काम पूरा भी कर लिया गया है, गुजरात में भी सो करोड से जादा के तीन प्रोजेक्ट पर प्रसाद योजना के तहट काम चल रहा है, गुजरात में सोमनाथ और दूसरे टूरिस स्पोर्ट और शहरों को भी आपस में जोड़ने के लिए कनेक्टिविटी पर विशेद ध्यान दिया जा रहा है, कोशिज ये कि जब परियाटक एक जगह दर्शनकर ने आए, तो दूसरे परियाटक स्थलों तक भी जाए, इसी तरह देश भर में 19 आइकोनिक टूरिस्ट डेस्टिनेशन की पहचान कर आज उन्हें विक्सित किया जा रहा है, ये सभी प्रोजेक्स हमारी टूरिस्ट इंडस्ट्री को आने वाले समय में एक नई उर्जा देंगे, चाथियों परियटक के जरिये आज देश सामान्य मानवी को नकेवल जोड रहा है बलकि खुद भी आगे बढ़ रहा है, इसी का परणाम है कि 2013 में देश ट्रावेल एंड टूरिजम कंपिटिटिवनेस इंडस्ट में जहां 65 स्थान पर था, देश ने इन साथ सालों में कई नितिकत फैसले भी किये हैं जिनका लाप देश को आज हो रहा है, देश ने इविजारिजिम, वीजा उन एराइवल जैसी व्यवस्थमों को आगे बढ़ाया है और वीजा की फीश को भी कम किया है, इसी तरह तूरिजम सेक्टर में हॉस्पिटालिटी के लिए लगाने वाले जीएश्टी को भी कटाया गया है, इससे तूरिजम सेक्टर को बहुत लाब होगा और कोवीड के प्रभावों से उबरने में भी मदद मिलेगी, कई फ्रेंस ने परियाटों को के इंट्रेस को ध्यान में रखकर भी किये गए हैं, जैसे कि कई परियाटों जब आते हैं तो उनका उत्सा एडवेंचर को लेकर भी होता है, इसे ध्यान में रखते हुए हैं, देश्ट ने 120 माउंटेन पिक्स को भी ट्रेकिंग के लिए खोला है, परियाटकों को नई जगह पर असुविजा ना हो, नई जगहों की पुरी जानकारी मिले, इसके लिए भी प्रोग्रेम चलाकर गाइड्स को ट्रेंड किया जा रहा है, इससे बड़ी संख्या में रोजगार के अवसर भी बन रहे हैं, साथियों हमारे देश की परंपराएं हमें कठीन समय से निकल कर, तकलीप को भूर कर आगे बढ़ना की प्रेना देती हैं, हमने देखा भी है, कोरोना के इस समय में पर्यटन लोगों के लिए उम्मीति कीरण है, इसलिए हमें अपने पर्यटन के स्वभाव और संस्कृति को लगातार विस्तार देना है, आगे बढ़ना है, और खुद भी आगे बढ़ना है, लेकिन साथ ही हमें ये भी जान रखना है, कि हम जरूरी साउधानिया, जरूरी बचाव का पूरा खयाल रखें, मुझे विश्वास है, इसी भावना के साथ देश आगे बढ़ता रहेगा, और हमारी परंपराएं, हमारा गवरव आधुनिक भारत के निर्माण में हमें दिशाद देती रहेगी, भगवान सोमनात का हम पर आशिरवाद बना रहें, गरीब से गरीब का कल्यान करने के लिए, हम में नई-नई ख्षमता, नई-नई उर्जा प्राप्त होती रहें, ताकि सर्वके कल्यान के मार्क को हम समर्भी धाव से सेवा करने के मार्दम से जन सामाने के जीवन में बडलाव ला सके, इनी सुपकामराओं के साथ आप सभी को बहुत-बहुत धनवाद, जाए सोमनात!